अस्सलाम वालेकुम मैं हूँ मनियार Mohammad Zakariya मोहम्मद आरिफ। मैं एक असिस्टेंट टीचर हूँ US National High School for Boys and Junior College Nashik में। और हम आज बारहवीं जमात के महाराष्ट्र बोर्ड के नए निसाब के मुताबिक, नए सिलेबस के मुताबिक जुग़राफ़िया की पढ़ाई करेंगे, जिसमें हम पहले सबक से शुरुआत करेंगे, जो है आबादी हिस्सा एक हिस्सा अव्वल। तो ये है हमारी नई दरसी किताब जुग़राफ़िया की बारहवीं जमात की। तो ये उसका फ्रंट पेज और लास्ट पेज आपके सामने है। तो बारहवीं जमात में हम जो जुग़राफ़िया पढ़ने वाले हैं वो है इंसानी जुग़राफ़िया। तो जुग़राफ़िया की दो अहम शाखें हैं, एक है तबई जुग़राफ़िया और दूसरा है इंसानी जुग़राफ़िया। तो इससे पहले हमने ग्यारहवीं जमात में जो जुग़राफ़िया पढ़ा है वो है तबई जुग़राफ़िया। तबई जुग़राफ़िया यानी जो कुदरती अवामिल है, जो कुदरती चीज़ें हमारे ज़मीन पे या हमारे ज़मीन के अतराफ़ हमने उसका मुताला किया है। फॉर एग्ज़ाम्पल मसलन पहाड़ी इलाके, उसके अलावा सतह मुर्तफ़ा, मैदान, जंगलात, उसके अलावा दरियाए, समंदरी फ़र्श की बनावट, डेल्टा, तो और भी कुदरती चीज़ें जैसे कि आब हवा, तो ये सारे अवामिल जो है ये सब तबई अवामिल में आते हैं और जिसका मुताला हमने ग्यारहवीं जमात में तबई जुग़राफ़िया में किया है। और बारहवीं जमात में जो जुग़राफ़िया है वो है इंसानी जुग़राफ़िया। तो इंसानी जुग़राफ़िया में हम इंसान और उसके अतराफ़ के कुदरती माहौल का मुताला करते हैं, किस तरह से इंसान अपने अतराफ़ के कुदरती माहौल में ख़ुद को ढाल लेता है और अपनी ज़िंदगी किस तरह से अपने माहौल के लिहाज से जो है वो गुजारता है, क्योंकि इंसान जो है वो पूरी तरह से जो है वो कुदरत के ऊपर उसका इन्हिसार रहता है। जो भी उसके इर्द गिर्द कुदरती वसाइल मौजूद रहते हैं, इंसान उसका इस्तेमाल अपनी तरक्की के लिए करता है और मुल्क की तरक्की के लिए करता है। तो इस जमात में, बारहवीं जमात में हम किस तरह से इंसान जो है अपने ऑक्यूपेशन यानी कि किस तरह से पेशे इख्तियार करता है और किस तरह से अपनी ज़िंदगी जो है वो गुजारता है। तो पहला सबक आबादी हिस्सा अव्वल हिस्सा एक। तो इंसानी जुग़राफ़िया में हम इंसान और उसके अतराफ़ तबई तबई यानी कि कुदरती माहौल का मुताला करते हैं। आबादी जुग़राफ़िया इंसानी जुग़राफ़िया की एक शाख है। तो आबादी जुग़राफ़िया जो है ये इंसानी जुग़राफ़िया का ही एक हिस्सा है, ज़िमनी शाख है आबादी जुग़राफ़िया। इंसानी जुग़राफ़िया में हम इंसानी आबादी, आबादी की तकसीम, आबादी की गुंजानियत, तनासुब जीन्स और आबादी पर असर अंदाज़ होने वाले अवामिल का मुताला करते। तो किस तरह से आबादी के अलग अलग जो अवामिल है उसके बारे में भी हमें इस सबक में पढ़ना है, उसका मुताला करना है।
तो आबादी की जो मालूमात हासिल करना हमारे लिए क्यों ज़रूरत है? क्योंकि आबादी या जो लोग हैं वो किसी भी मुल्क की असली दौलत है। फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर अगर किसी मुल्क में बहुत सारे कुदरती वसाइल मौजूद हो लेकिन उस मुल्क में आबादी ना पाई जाती हो, ना लोग पाए जाते हो, तो ऐसे इलाके में तरक्की नहीं हो सकती। किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए सबसे पहले तो आबादी का, लोगों का होना ज़रूरी है, तभी जाकर वो उस मुल्क के जो कुदरती वसाइल है उसका इस्तेमाल करेगा, जिससे उस इलाके की, उस मुल्क की तरक्की होंगी। इसी के साथ साथ जो गवर्नमेंट पॉलिसियाँ बनाती है वहाँ पर रहने वाले लोगों के हिसाब से ही वो अपनी पॉलिसी जो है वो तय करती है कि लोगों की ज़रूरतें क्या है, कितनी बड़ी आबादी है, उनके क्या क्या मसाइल है। तो इस लिहाज से आबादी कितनी उस इलाके की ये मालूम करना भी गवर्नमेंट के लिए बहुत ही, हुकूमत के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो इसलिए ये तमाम मालूमात का हासिल करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इंसान भी एक कुदरती वसाइल है जो दूसरे वसाइल का इस्तेमाल अपनी तरक्की के लिए और अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए करता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे आबादी की तकसीम। तो यहाँ पर दो पाई चार्ट दिए गए आपके सामने। पहले पाई चार्ट में दिया गया है percentage of total land mass, तो इसमें ज़मीन का कुल रकबा दिया गया है फ़ीसद में, और दूसरे पाई चार्ट में दिया गया है total distribution of population in percent, तो इसमें आबादी की तकसीम दी गई है दूसरे पाई चार्ट में। तो सबसे पहले हम देखेंगे कुल रकबा बर आज़म के लिहाज से। तो पहले है बर आज़म अफ्रीका। तो बर आज़म अफ्रीका का जो ज़मीन का कुल रकबा है वो है बीस अशारिया चालीस फ़ीसद, पूरा एरिया है, पूरा इलाका है अफ्रीका का। उसके बाद बर आज़म अंटार्कटिका, तो बर आज़म अंटार्कटिका का जो इलाका है वो है नाइन अशारिया बीस फ़ीसद। एशिया जो है, एशिया का है उनतीस अशारिया बीस फ़ीसद, और ये दुनिया का सबसे बड़ा रकबा है बर आज़म में। उसके बाद है नॉर्थ अमेरिका यानी कि शुमाली अमेरिका जो है सोलह अशारिया पचास फ़ीसद। साउथ अमेरिका वो है बारह फ़ीसद। यूरोप, यूरोप का रकबा है छः अशारिया अस्सी फ़ीसद। ऑस्ट्रेलिया का रकबा है पाँच अशारिया नब्बे फ़ीसद। तो ऑस्ट्रेलिया जो है ये रकबे के लिहाज से दुनिया का सबसे छोटा बर आज़म है और एशिया जो है वो सबसे बड़ा बर आज़म है। उसके बाद दूसरा जो पाई चार्ट है इसमें आबादी की तकसीम दी गई है ये फ़ीसद में 2019 का ये इसमें डेटा है।
तो सबसे पहले अफ्रीका। तो अफ्रीका बर आज़म में दुनिया की कुल आबादी जो है उसका हिस्सा जो है सोलह अशारिया छियानवे फ़ीसद जो लोग हैं दुनिया के वो बर आज़म अफ्रीका में रहते हैं। उसके बाद है एशिया। तो एशिया में उनसाठ अशारिया पैंसठ फ़ीसद जो है लोग वहाँ पर रहते हैं। तो ये दुनिया में सबसे ज़्यादा बड़ा बर आज़म है और सबसे ज़्यादा आबादी भी बर आज़म एशिया में ही पाई जाती है। उसके बाद है नॉर्थ अमेरिका, शुमाली अमेरिका। तो शुमाली अमेरिका की आबादी है नौ अशारिया उनसत्तर फ़ीसद। उसके बाद है साउथ अमेरिका, जनूबी अमेरिका, उसकी आबादी है आठ अशारिया चालीस फ़ीसद। यूरोप, तो यूरोप की आबादी है वो है चार अशारिया पचहत्तर फ़ीसद। और ऑस्ट्रेलिया जो है, ऑस्ट्रेलिया की आबादी जो है बहुत ही कम है, सिफर अशारिया पचपन फ़ीसद, zero point fifty five percent जो आबादी वो ऑस्ट्रेलिया की पाई जाती है। तो रकबे के लिहाज से भी सबसे छोटा बर आज़म है ऑस्ट्रेलिया और आबादी के लिहाज से भी आबादी सबसे कम जो है बर आज़म ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। तो इसी तरह से नीचे कुछ सवालात दिए गए, तो इन सवालात के जवाब हमें पाई चार्ट की मदद से ही हल करने हैं, उसे ढूंढना है। तो सबसे पहला है किस बर आज़म में सबसे कम आबादी, तो वो उसका जवाब है बर आज़म ऑस्ट्रेलिया zero point fifty five percent, सिफर अशारिया पचपन फ़ीसद उसकी आबादी है। उसके बाद इक्कीस बर आज़म का ज़मीन का रकबा सबसे कम और आबादी भी सबसे कम है, इसका जवाब फिर से ऑस्ट्रेलिया ही है, सबसे कम रकबा है ज़मीन का और सबसे कम आबादी भी ऑस्ट्रेलिया ही बर आज़म में पाई जाती है। उसके बाद एक किस बर आज़म का ज़मीन का रकबा सबसे ज़्यादा और आबादी भी सबसे ज़्यादा है, तो दुनिया का सबसे बड़ा बर आज़म जो है वो है बर आज़म एशिया और दुनिया में सबसे ज़्यादा आबादी भी जो है वो बर आज़म एशिया में ही पाई जाती है। उसके बाद एक कौन सा बर आज़म एक पाई चार्ट से गैर मौजूद है और क्यों, तो यहाँ पर हमारे ज़मीन पर कुल सात बर आज़म है। तो पहले यहाँ पर ज़मीन के रकबे में सात बर आज़म दिए गए, लेकिन जो आबादी की तकसीम का है पाई चार्ट उसमें एक बर आज़म कम है और वो बर आज़म है बर आज़म अंटार्कटिका। कि बर आज़म अंटार्कटिका में कोई भी मुस्तकिल इंसानी बस्ती नहीं हुई है वहाँ पर, यानी कि कोई इंसानी आबादी वहाँ पर मौजूद नहीं है। सिर्फ कुछ जो साइंटिस्ट और जो रिसर्च करते हैं वहाँ पर अपनी लेबोरेटरी में जाकर रिसर्च करते हैं और वापस अपने मुल्क को लौट आते हैं। तो यहाँ पर कोई मुस्तकिल वहाँ पर कोई लोग रहते नहीं है और वहाँ पर किसी का कंट्रोल भी नहीं आबादी पे, क्योंकि बहुत ज़्यादा मुश्किल वहाँ की हालत है, आबादी वहाँ पर नहीं रह सकती। क्लाइमेटिक कंडीशन, आबो हवा जो है वो नासाजगार है बर आज़म अंटार्कटिका में, इसलिए वहाँ पर आबादी का तनासुब जो है वो नहीं पाया जाता है। तो इसलिए बर आज़म अंटार्कटिका जो है एक पाई चार्ट में गैर मौजूदगी है।
आबादी की तकसीम, तो दुनिया में आबादी की तकसीम गैर मसावी है, यानी कि कुछ इलाकों में आबादी की गुंजानियत ज़्यादा है, कुछ में आबादी कम पाई जाती है और कुछ में औसत पाई जाती है। तो हर जगह एक जैसी आबादी हमें दिखाई नहीं देती है। 2019 में तमाम दुनिया की आबादी सात अशारिया सात बिलियन थी, यानी कि 770 करोड़। 2019 में दुनिया की कुल आबादी कितनी थी? 770 करोड़ लोग जो हमारे ज़मीन पर थे, दुनिया के अंदर रहते हैं। तो वो उनका हम देखेंगे फ़ीसद ज़मीन के हिसाब से और आबादी की तकसीम फ़ीसद में। तो सबसे पहले बर आज़म में शुमाली अमेरिका और जनूबी अमेरिका, तो इन दोनों बर आज़म की जो कुल आबादी का जो ज़मीन का रकबा है वो है अट्ठाईस फ़ीसद। तो अट्ठाईस फ़ीसद पूरे ज़मीन का रकबा है दोनों मिलाकर, और दोनों में जो आबादी रहती है दुनिया की वो है अठारह फ़ीसद, यानी कि ज़मीन का रकबा ज़्यादा बड़ा है और आबादी का तनासुब बर आज़म शुमाली अमेरिका और जनूबी अमेरिका में कम है। उसके बाद है बर आज़म एशिया, तो बर आज़म एशिया में ज़मीन का रकबा जो है वो तीस फ़ीसद है और आबादी की तकसीम जो है वो साठ फ़ीसद है, यानी कि आबादी का तनासुब जो है वो बहुत ज़्यादा है ज़मीन के लिहाज से, इसलिए यहाँ पर बर आज़म एशिया में ज़मीनी इलाका कम और आबादी की गुंजानियत जो है वो ज़्यादा पाई जाती है। उसके बाद है यूरोप, तो यूरोप में ज़मीन का रकबा है सात फ़ीसद और आबादी की गुंजानियत है पचपन पाँच फ़ीसद, सिर्फ पाँच फ़ीसद जो दुनिया में लोग रहते हैं वो बर आज़म यूरोप में रहते हैं। उसके बाद है ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में ज़मीन का रकबा जो है तकरीबन छः फ़ीसद ज़मीन का रकबा है पूरे दुनिया का, और आबादी की तकसीम जो है वो एक फ़ीसद या उससे भी कम है। आबादी की तकसीम बहुत ही कम आबादी है ऑस्ट्रेलिया की। उसके बाद है आखिर में अंटार्कटिका बर आज़म, तो ज़मीन का रकबा जो है वो नौ फ़ीसद है बर आज़म अंटार्कटिका, लेकिन वहाँ पर आबादी जो है वो नहीं पाई जाती। वहाँ पर गैर मुस्तकिल इंसानी बस्ती, यानी कि कोई वहाँ पर परमानेंट सेटलमेंट नहीं है, कोई इंसान जो है वो मुस्तकिल तौर पर बर आज़म अंटार्कटिका में नहीं रहता, तो इसलिए वहाँ की आबादी की तकसीम भी यहाँ से गैर मौजूद है। आबादी की गुंजानियत, फ़ी मुरब्बा किलोमीटर में सुकूनत पजीर लोगों की लोगों की तादाद को आबादी का गुंजानपन कहते हैं, यानी कि एक मुरब्बा किलोमीटर में रहने वाले लोगों की जो तादाद है उसे आबादी की गुंजानियत कहा जाता है। अगर हम आसान आसान लफ्ज़ों में कहें तो फ़ी मुरब्बा किलोमीटर में सुकूनत पजीर लोगों की तादाद को आबादी की गुंजानियत कहते। तो आबादी का गुंजानपन से लोगों की कुल तादाद और उनके रिहायशी इलाके के रकबे के दरमियान ताल्लुक़ ज़ाहिर होता है, यानी कि हर इलाके में आबादी की गुंजानियत जो है वो एक दूसरे से अलग अलग है, कहीं पर ज़्यादा है, कहीं पर कम है, तो कहीं पर औसत है।
मिसाल के तौर पर यहाँ पर तीन मुरब्बे दिए गए हैं और तीनों जो है वो एक ही साइज़ के है, उनका एरिया जो है वो सेम है। तो इसमें इलाका एक, इलाका दो, इलाका तीन, ये तीन इलाके हैं यहाँ पर जो रकबे के लिहाज से बिल्कुल यकसा है, लेकिन उनकी आबादी की गुंजानियत जो है वो एक दूसरे से अलग है। जैसे कि मिसाल के तौर पर इलाका नंबर एक, तो इसमें जो वाइट नुक्ते है, सफ़ेद जो नुक्ते है, वाइट डॉट, ये वहाँ पर रहने वाले लोगों को जो है वो ज़ाहिर कर रहे हैं। तो इस इलाके में लोगों की तादाद जो है वो बहुत कम है, तो इसे कहा जाएगा कम गुंजान आबाद इलाका। उसके बाद अगर हम दूसरा इलाका देखेंगे तो ये यकसा जसामत का है, यकसा उसका रकबा है, लेकिन यहाँ पर लोगों की तादाद पहले वाले से थोड़ी ज़्यादा है। तो ये है औसत गुंजान आबाद इलाके, ना बहुत ही कम है और ना बहुत ज़्यादा गुंजानियत है आबादी की, तो इसे कहा जाता है औसत गुंजान आबाद इलाके। और तीसरे इलाके में जो है आबादी की गुंजानियत जो है वो बहुत ज़्यादा है, ये जो वाइट डॉट से लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा है इस इलाके में, तो इसे कहा जाता है ज़्यादा गुंजान आबाद इलाके। तो ये तीन तरह की किस्में आबादी की गुंजानियत की। पहला है कम कम गुंजान आबाद इलाके, उसके बाद औसत गुंजान आबाद इलाके और ज़्यादा गुंजान आबाद इलाके। तो इस एग्जाम्पल से आपको समझ में आ जाएगा तीनों में क्या फ़र्क है। कम गुंजान आबाद किसे कहते हैं, औसत गुंजान आबाद इलाके किसे कहते हैं और ज़्यादा गुंजान आबाद इलाके किसे कहा जाता है। तो आबादी की गुंजानियत हम कैसे मालूम करते हैं? तो किस तरह से हमें किसी भी इलाके की अगर आबादी की गुंजानियत मालूम करनी हो तो हम उसे किस तरह से मालूम कर सकते हैं। तो उसके लिए एक ज़ाब्ता, एक फार्मूला है जिसका इस्तेमाल करते हैं हम आबादी का गुंजानपन मालूम करने के लिए। तो ज़ाब्ता इस तरह से आबादी का गुंजानपन बराबर इलाके की मुकम्मल आबादी तकसीम इलाके का रकबा फ़ी मुरब्बा किलोमीटर में, यानी कि किसी भी इलाके की अगर हमें आबादी मालूम करनी है तो उस इलाके की जो मुकम्मल आबादी है उसे हम तकसीम करेंगे उस इलाके के रकबे से मुरब्बा किलोमीटर में। तो एक मुरब्बा किलोमीटर में या मुरब्बा किलोमीटर में जितने लोग रहते हैं वो हमें उसका जवाब नीचे हासिल हो जाएगा। तो मसलन हम एक हल करके देखेंगे आबादी की गुंजानियत इस ज़ाब्ते की मदद से। चीन की आबादी की गुंजानियत हम मालूम करेंगे। तो चीन की जो आबादी की गुंजानियत है वो इस टेबल में दी गई है। तो आबादी जितनी है चीन की वो है करोड़ में दी गई है एक सौ बयालीस अशारिया आठ, यानी कि 142.8 करोड़, एक सौ बयालीस अशारिया आठ करोड़ जो है वो चीन की आबादी है मौजूदा। तो एक सौ बयालीस अशारिया आठ यहाँ पर हमने करोड़ यहाँ पर रखे और उसे हम तकसीम करेंगे इलाके का रकबा मुरब्बा किलोमीटर में, तो वो है 96.0, छियानवे अशारिया ज़ीरो सिफर यहाँ पर हमने रखे और इसे हम तकसीम करेंगे तो हमें आंसर जो मिलेगा वो है 1.4875, एक अशारिया अड़तालीस पंचहत्तर। तो इसे हम जो करेंगे राउंड फिगर करेंगे, आबादी की गुंजानियत जो है वो रहेंगी 1.49, एक अशारिया उनपचास। तो इसे हमें 100 से ज़रब देना है, 1.49 को 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा जो आंसर रहेगा वो रहेगा 149, एक सौ उनपचास। तो यहाँ पर चीन की आबादी की कॉलम में हमने देखे गुंजानियत जो आई वो है 149 जो है वो चीन की गुंजानियत है, यानी कि चीन के इलाके में एक मुरब्बा किलोमीटर में एक सौ उनपचास लोग जो रहते हैं वो चीन की गुंजानियत है। उसी तरह से भारत का भी हम इसी तरह से हल कर सकते हैं और आबादी की गुंजानियत जो है वो मालूम कर सकते हैं। तो भारत की जो गुंजानियत है आबादी की वो है एक सौ पैंतीस अशारिया तीन करोड़ और भारत का जो रकबा है मुरब्बा किलोमीटर में वो है बत्तीस अशारिया नौ। तो भारत की जो आबादी की गुंजानियत है वो 411 है, क्योंकि आबादी जो है लगभग चीन से बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, लेकिन इलाके में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। इलाके में भारत की साइज़ जो है वो छोटी है, तो इसलिए छोटे से इलाके में बहुत ज़्यादा आबादी यहाँ पर बसती है भारत में। तो एक मुरब्बा किलोमीटर में तकरीबन भारत में 411 जो लोग रहते हैं वो मौजूद है। उसी तरह से यूएसए के अंदर इलाका बहुत बड़ा है, लेकिन आबादी जो है उसकी कुल आबादी बहुत कम है इलाके के लिहाज से, तो इसलिए सिर्फ चौंतीस लोग वहाँ पर फ़ी मुरब्बा किलोमीटर में रहते हैं। उसी तरह से इंडोनेशिया में 140 लोग फ़ी मुरब्बा किलोमीटर में रहते हैं, पाकिस्तान में 238, ब्राज़ील में 25, उसके अलावा नाइजीरिया में 213 लोग रहते हैं एक मुरब्बा किलोमीटर में। और बांग्लादेश अगर देखें हम तो बांग्लादेश में एक हज़ार तिहत्तर लोग रहते हैं, यानी कि बांग्लादेश में जो आबादी बहुत ज़्यादा है, सोलह अशारिया एक करोड़ है, लेकिन जो इलाके का रकबा है वो बहुत ही कम है, एक अशारिया पाँच फीसदी उसका इलाके का रकबा है बांग्लादेश का। तो इस लिहाज से कम एरिया में बहुत ज़्यादा वहाँ पर आबादी जो है वो बसती है। तो यहाँ पर एक हज़ार तिहत्तर जो है आबादी की गुंजानियत बांग्लादेश की मौजूद है।
उसके बाद है रूस। तो रूस जो है ये दुनिया का रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क है। एक सौ इकहत्तर उसका कुल रकबा है दुनिया में और आबादी जो है वो पंद्रह करोड़ से भी कम है। तो इतने बड़े इलाके में बहुत ज़्यादा कम आबादी है। तो आबादी की गुंजानियत जो है फ़ी मुरब्बा किलोमीटर के लिहाज से रशिया के अंदर, रूस के अंदर वो सिर्फ नौ है। नौ लोग एक किलोमीटर एक मुरब्बा किलोमीटर में वहाँ पर रहते हैं। उसके बाद है मैक्सिको। तो मैक्सिको में आबादी की गुंजानियत वो है चौंसठ। तो इसी ज़ाब्ते के हिसाब से हम किसी भी इलाके की या किसी भी मुल्क की जो है आबादी की गुंजानियत मालूम कर सकते हैं। तो ये एक नक्शा है आपके सामने, तो जो आबादी की गुंजानियत को ज़ाहिर कर रहा है, जिसमें लाल नुक्ते दिए गए हैं। तो ये एक जो नुक्ता है यहाँ पर उसका पैमाना दिया गया है। Each dot represent settlement above 200 person square kilometre, यानी कि एक जो नुक्ता है वो आबादी जो है किसी भी इलाके में 200 से ज़्यादा जो रह, लोग रहते हैं एक स्क्वायर किलोमीटर में उन्हें ज़ाहिर कर रहा है। तो अगर हम दुनिया में देखें ज़्यादा गुंजान आबाद इलाके तो वो है यहाँ पर मगरिबी यूरोप में बहुत ज़्यादा आबादी की गुंजानियत है, बहुत ज़्यादा तुम हमें रेड डॉट लाल नुकात यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। उसके अलावा भारत का अगर हम मैदानी इलाका देखें यहाँ पर दरियाए गंगा का, तो इस इलाके में भी बहुत ज़्यादा आबादी की गुंजानियत पाई जाती है। चीन का जो इलाका है मशरिकी इलाका, यहाँ पर आबादी की गुंजानियत ज़्यादा है। भारत के जो साहिली इलाकों में आबादी की गुंजानियत ज़्यादा है। ऑस्ट्रेलिया का जो मशरिकी साहिली इलाका है आबादी की गुंजानियत ज़्यादा है। उसके अलावा बर आज़म अफ्रीका के जो साहिली इलाके है वहाँ पर आबादी की गुंजानियत ज़्यादा है। बर आज़म शुमाली अमरीका, जनूबी अमरीका के जो साहिली इलाके है वहाँ पर भी आबादी की गुंजानियत ज़्यादा है। और आबादी की कम गुंजानियत वाले जो इलाके हैं वो है सहराई इलाके। बर आज़म अफ्रीका में सहारा रेगिस्तान के इलाके में आबादी की गुंजानियत कम है। यहाँ पर जो अमेज़न का इलाका है, घने जंगलात वाला इलाका, तो यहाँ पर भी आबादी की गुंजानियत कम दिखाई दे रही है। उसके अलावा कुतुब शुमाल का इलाका जो है जिसमें साइबेरिया, ग्रीनलैंड, कनाडा का शुमाली हिस्सा, अलास्का, यहाँ पर भी आबादी की गुंजानियत कम पाई जाती है। तो इस तरह से दुनिया के अलग अलग हिस्सों में मुख्तलिफ़ किस्म की आबादी की गुंजानियत हमें देखने को मिलती है और उनकी क्या क्या असबाब है, कौन से अवामिल जो है आबादी की गुंजानियत को असरअंदाज करते हैं, वो हम अभी आगे इसमें देखने वाले हैं। दुनिया में आबादी की तकसीम की तर्ज, patterns of population distribution in the world. तो दुनिया में आबादी की तकसीम जो है वो गैर मसावी है। जैसे हमने पहले एग्जांपल में देखा है, कहीं पर ज़्यादा आबादी की गुंजानियत है, कहीं पर औसत है और कहीं पर बहुत कम गुंजानियत है आबादी की। तो ये किस वजूहात की बिना पर पाई जाती है इनमें फ़र्क। तो सबसे पहला है जब हम आबादी की तकसीम का मुताला तबई अवामिल के साथ करते तो हमें मंदरजा ज़ैल नुकात का पता चलता है, यानी कि जो तबई अवामिल, कुदरती अवामिल की वजह से भी आबादी की गुंजानियत पर उसका असर होता है। तो सबसे पहले कुतुब शुमाल और कुतुब जुनूब के जो बर्फ़ानी इलाकों में आबादी की गुंजानियत कम है, क्योंकि बहुत ज़्यादा सर्द इलाके ये जो ज़मीन है वहाँ की वो सब बर्फ़ से ढकी हुई है, ज़राअत करना वहाँ पर बहुत मुश्किल है। तो इसलिए इन इलाकों में कुतुब शुमाल और कुतुब जुनूब के इलाकों में आबादी की गुंजानियत बहुत ही कम पाई जाती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा सर्द वहाँ की आबो हवा पाई जाती है। मसलन ग्रीनलैंड, साइबेरिया और अलास्का, तो यहाँ पर आबादी की गुंजानियत बहुत ही कम है। उसके बाद सहराई इलाके, तो सहराई इलाकों में खुश्क सहराई इलाके जहाँ की आबो हवा बहुत ज़्यादा गैर मुवाफिक रहती है, बहुत ज़्यादा वहाँ पर दर्जा हरारत रहता है, बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, पानी की किल्लत पाई जाती है, बंजर मिट्टी रहती है, रेतीली। उसके अलावा बारिश का तनासुब भी बहुत कम रहता है, ज़राअत वहाँ पर बहुत ज़्यादा मुश्किल रहती है या मुश्किल और नामुमकिन की तरह होती है। तो इसलिए भी ऐसे इलाकों में लोग जो रहना पसंद नहीं करते सहराई इलाकों में। मसलन अफ्रीका में सहारा रेगिस्तान, उसके अलावा सऊदी अरेबिया का रेगिस्तान, ऑस्ट्रेलियन रेगिस्तान, तो इन रेगिस्तानी इलाकों में आबादी की गुंजानियत जो है वो बहुत ही कम पाई जाती है। जिस तरह से आप तस्वीर में देख सकते हैं, बहुत ही कम आबादी की गुंजानियत जो रहती है ऐसे इलाकों में पाई जाती है, सहराई इलाकों में। उसके बाद है पहाड़ी इलाके, तो पहाड़ी इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत कम पाई जाती है, क्योंकि पहाड़ी इलाकों में बहुत ज़्यादा तेज़ ढलान रहती है और जे स्टीप स्लोप रहता है। तो ऐसी तेज़ ढलान के ऊपर मकानात की तामीर करना, सड़कें तामीर करना, रेलवे तामीर, रेलवे लाइन तामीर करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। उसके अलावा मिट्टी भी जो रहती है वो बंजर रहती है, ज़राअत के लिए नाकाबिल रहती है। तो यहाँ पर ज़राअती सरगर्मी भी नहीं की जा सकती, सनअतों का क़याम भी मुश्किल होता है यहाँ पर। तो ऐसे इलाकों में रोज़गार की कमी रहती है, आबो हवा जो है बहुत ज़्यादा दुश्वार रहती है, बहुत ज़्यादा सर्द इलाके रहते हैं ऊंचाई पर। तो इसलिए ऐसे इलाकों में लोग रहना पसंद नहीं करते और पहाड़ी इलाकों में आबादी की गुंजानियत कम पाई जाती है। मसलन हिमालयाई पहाड़ी इलाके, हिमालय के इलाकों में आबादी की गुंजानियत बहुत कम है। उसके अलावा कोई आल्प्स, कोई इंडीज़ के पहाड़ी इलाके, यहाँ पर भी आबादी की गुंजानियत जो है वो कम पाई जाती है, क्योंकि ये इलाके इंसानों के रिहाइश के लिए नासाजगार साबित होते हैं।
उसके बाद है साहिली इलाके और मैदानी इलाके। तो जो दुनिया के साहिली इलाके और मैदानी इलाके, वहाँ पर आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है, क्योंकि मैदानी इलाकों की ज़मीन बिल्कुल हमवार होती है, जहाँ पर सड़कें, रेलवे और मकानात तामीर करना आसान रहता है। वहाँ पर पानी की फराहमी भी होती है दरियाओं के ज़रिए, उसके अलावा नहरों के ज़रिए पानी की फराहमी होती है। ज़मीन जो रहती है वो ज़रख़ेज़ ज़मीन पाई जाती है, जिस पर ज़राअत भी करना आसान रहता है और ज़राअती पैदावार भी मैदानी इलाकों में ज़्यादा हासिल होती है। तो इसलिए जो साहिली मैदानी इलाके और जो मैदानी इलाके, ऐसे इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है। मसलन ये जो तस्वीर है ये मुंबई शहर की है, तो ये मरीन ड्राइव का इलाका है जहाँ पर आबादी की गुंजानियत जो है साहिली मैदानी इलाकों में बहुत ज़्यादा है। तो इसमें दरियाए गंगा का मैदानी इलाका, दरियाए नील का इलाका, भारत के साहिली मैदानी इलाके में आबादी की गुंजानियत बहुत ज़्यादा है। कुछ दरियाओं की वादियों में आबादी की गुंजानियत बहुत कम पाई जाती है। ऐसे तो दुनिया की ज़्यादातर जो दरिया है वहाँ पर आबादी की गुंजानियत बहुत ज़्यादा रहती है, क्योंकि वहाँ पर लोगों को वो पानी फराहम करते हैं। लेकिन कुछ दरियाई इलाके ऐसे रहते हैं जहाँ पर आबादी की गुंजानियत कम पाई जाती है। मिसाल के तौर पर अमेज़न की वादी, तो अमेज़न की जो इलाका है, अमेज़न जो दरिया का इलाका है वो बहुत ज़्यादा घने जंगलातों से घिरा हुआ है। तो घने जंगलात से घिरा हुआ होने की वजह से वहाँ पर पहुँचना बहुत ही दुश्वार रहता है, सड़कें तामीर करना दुश्वार रहता है, रेलवे लाइन वहाँ पर बिछाना दुश्वार रहता है। तो ऐसे इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत कम पाई जाती है दरिया इलाके होने के बावजूद भी, क्योंकि बहुत ज़्यादा घने इलाकों से ये घिरे हुए रहते हैं। अमेज़न का वादी उसका एक एग्जाम्पल है। आबादी की गुंजानियत जो है बहुत ही कम है और बहुत ज़्यादा घने जंगलात का इलाका है जहाँ पर पहुँचना बहुत ही दुश्वार रहता है। आबादी की तकसीम पर असर अंदाज होने वाले जुग़राफ़ियाई अवामिल, Geographical factors affecting population distribution, यानी कि किन अवामिल की वजह से आबादी की गुंजानियत जो है वो दुनिया में मुख्तलिफ़ किस्म की पाई जाती है। तो उसके दो अहम अवामिल है, पहला है तबई अवामिल फिज़िकल फैक्टर और दूसरा है इंसानी अवामिल ह्यूमन फैक्टर। तबई अवामिल यानी कि जो अवामिल कुदरत से जुड़े हुए, जैसे कि पहाड़ी इलाके, मैदानी इलाके, मिट्टी, आबो हवा, ये सारी जो अवामिल है ये सब तबई अवामिल में आएंगे। और इंसानी अवामिल यानी कि जो इंसानी सरगर्मियाँ रहती है, इंसानी पेशे रहते हैं, इनका शुमार जो रहेगा वो इंसानी अवामिल में किया जाता है, जिनकी वजह से आबादी की गुंजानियत की तकसीम जो रहती है वो मुतासिर होती है।
तो सबसे पहले हम देखेंगे आबादी की तकसीम पर असरअंदाज होने वाले जुग़राफ़ियाई अवामिल। उसमें पहला है तबई अवामिल। तो तबई अवामिल के अंदर आएंगे तबई साख्त यानी कि ज़मीन की बनावट, आबो हवा, पानी, मिट्टी। तो सबसे पहले तबई अवामिल में तबई साख्त। तो तबई साख्त यानी कि जो हमारी ज़मीन है ये तीन अहम हिस्सों में तकसीम की गई है। जो सतह ज़मीन है हमारे उसके तीन अहम हिस्से हैं। पहला है पहाड़ी इलाके, दूसरा है सतह मुर्तफ़ा इलाके और तीसरा है मैदानी इलाके। तो सबसे पहले हम देखेंगे मैदानी इलाके। तो मैदानी इलाकों में आबादी का गुंजानपन ज़्यादा पाया जाता है क्योंकि इस इलाके की जो मौजू ज़मीन रहती है, हमवार ज़मीन पाई जाती है, आबो हवा मौजू रहती है, आमो दरफ़ का घना जाल पाया जाता है, ज़राअत और सनअतों का फैलाव इस इलाके में मौजूद रहता है, जिसकी वजह से आबादी का गुंजानपन जो है वो इस इलाके में बहुत ज़्यादा पाया जाता है। बहुत ज़्यादा आबादी की गुंजानियत ये हमें यहाँ पर दिखाई देती है मैदानी इलाकों में। तो इन तमाम वजूहात की बिना पर मैदानी इलाकों में आबादी का गुंजानपन बहुत ज़्यादा है। मसलन दरियाए गंगा का मैदान, दरियाए नील की वादी, यहाँ पर आबादी की गुंजानियत बहुत ज़्यादा है। उसके बाद एक पहाड़ी इलाके, तो पहाड़ी इलाकों में तो आबादी की गुंजानियत कम पाई जाती है। जिस तरह से हमने पहले देखा है हिमालयाई पहाड़ी इलाकों में आबादी की गुंजानियत कम है, उसके बहुत सारे असबाब है, तेज़ ढलान है, बंजर मिट्टी है। लेकिन कुछ ऐसे पहाड़ी इलाके हैं जहाँ की आबो हवा बहुत ज़्यादा सेहतयाब है और बहुत ज़्यादा वहाँ पर वसाइल मौजूद है, तो ऐसे इलाकों में, पहाड़ी इलाकों में आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है। जैसे कि हिल स्टेशन, जो हिल स्टेशन वाले मकामात है वहाँ पर आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है। तेज़ ढलान होने के बावजूद, बंजर मिट्टी होने के बावजूद भी ऐसे पहाड़ी इलाकों में आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है। मसलन देहरादून, शिमला, लेह जो लद्दाख के अंदर है, दार्जिलिंग, मनाली, तो ऐसे पहाड़ी इलाकों में जो बहुत ज़्यादा टूरिस्ट को अट्रैक्ट करते हैं वहाँ पर आबादी की गुंजानियत जो है वो बहुत ज़्यादा पाई जाती है। इस ढलान के ऊपर आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा मकानात जो है यहाँ पर हमें देखने को मिल रहे हैं। तो इस तरह से आबादी की गुंजानियत कुछ पहाड़ी इलाकों में बहुत ज़्यादा दिखाई देती है। उसके अलावा जो सतह मुर्तफ़ाई इलाके है, तो सतह मुर्तफ़ाई इलाकों में आबादी की गुंजानियत औसत पाई जाती है क्योंकि सतह मुर्तफ़ाई इलाके पहाड़ी इलाकों से कम ऊंचे रहते हैं। यहाँ पर मिट्टी जो रहती है वो ज़रख़ेज़ पाई जाती है, इसलिए ज़राअत भी करना वहाँ पर मौजू साबित होता है। सनअतें कायम की जा सकती है क्योंकि वहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की मादनियात की दस्तियाबी होती है। तो ऐसे जो सतह मुर्तफ़ा इलाके वहाँ पर आबादी की गुंजानियत जो है वो ज़्यादा या फिर औसत पाई जाती है। मसलन दक्कन की सतह मुर्तफ़ा भारत में जहाँ पर आबादी की गुंजानियत जो है वो ज़्यादा पाई जाती है, कहीं पर औसत पाई जाती है। तो इस तरह से ज़मीन की जो बनावट है वो भी आबादी की गुंजानियत पर असरअंदाज होती है। उसके बाद है आबो हवा। तो आबो हवा में जो शदीद आबो हवा वाले इलाके मसलन गर्म और सर्द सहराई इलाके या बहुत ज़्यादा बारिश वाले इलाके, तो ऐसे इलाकों में लोग रहना पसंद नहीं करते। मसलन कुतबी इलाके और इस्तेवा इलाके, जिन इलाकों में बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, बहुत ज़्यादा ठंड रहती है या बहुत ज़्यादा बारिश होती है, ऐसे इलाकों में, तमाम इलाकों में लोग ज़्यादा रहना पसंद नहीं करते, क्योंकि ये वहाँ की आबो हवा इंसानों के लिए नासाजगार साबित होती है। और जिन इलाकों में आबो हवा जो रहती है वो मोतदिल पाई जाती है, इंसानों के लिए साजगार आबो हवा रहती है, वहाँ पर लोग ज़्यादा रहना पसंद करते। मसलन बहरे रोम के इलाके, जो बहरे रोम का इलाका है ये बर बहरे बर आज़म अफ्रीका और बर आज़म यूरोप के दरमियान ये इलाका मौजूद है। दोनों बर आज़म के दरमियान ये इलाका है बहरे रोम का। तो जहाँ की आबो हवा बहुत ज़्यादा खुशगवार है, उसके अतराफ़ के तमाम मुल्क ममालिक में आबो आबो हवा बहुत ज़्यादा खुशगवार होती है, जिसकी वजह से आबादी की गुंजानियत भी उन ममालिक में बहुत ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत ये इलाके है जो आप तस्वीर में देख सकते हैं। ये बहरे रोम का इलाका और ये इमेज आपने बहुत ज़्यादा मूवीज़ में देखी होंगी, हॉलीवुड, बॉलीवुड, बहुत ज़्यादा अलग अलग इलाकों में यहाँ पर पिक्चराइजेशन होता है, फ़िल्मों की शूटिंग यहाँ पर की जाती है बहरे रोम के इलाकों में, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खूबसूरती खूबसूरती वाले इलाकों में शामिल है दुनिया में और आबादी की गुंजानियत भी इस वजह से यहाँ पर ज़्यादा पाई जाती है मोतदिल आबो होने की वजह से। तो ये बहरे रोम का इलाका मेडिटरेनियन सी इसे कहा जाता है। तो इसके आसपास के जो ममालिक है, टर्की, तुर्की, ग्रीस, यूनान, Italy, France, Spain, Morocco, Algeria, Tunisia, Libya, Egypt, मिस्र, तो इन तमाम ममालिक के जो साहिली इलाके हैं यहाँ की आबो हवा बहुत ज़्यादा खुशगवार होती है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत यहाँ पे मनाजिर देखने को मिलते हैं साहिली इलाकों में। तो इस वजह से यहाँ की आबो हवा और हसीन नज़ारों की वजह से इन इलाकों की आबो हवा की वजह से यहाँ की आबादी की गुंजानियत बहुत ज़्यादा है। जैसे इस तस्वीर में भी आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा ये खूबसूरत इलाके दुनिया भर में बहुत ज़्यादा मशहूर है।
शदीद सर्द मौसम, तो ऐसे जो शदीद सर्द वाले इलाके रहते हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा सर्द रहती है, जैसे कि कुतुब शुमाल के इलाके जहाँ पर बहुत ज़्यादा सर्दी रहती है और बर्फ़ जमी रहती है साल भर, तो ऐसे इलाकों में बहुत कम आबादी पाई जाती है। सिर्फ जो कबायली लोग हैं जिन्हें एस्कीमो कहा जाता है, बहुत जो बहुत ज़्यादा बर्फीले इलाकों में रहते हैं वो इन इलाकों में रहते हैं। तो एस्कीमो लोग जो रहते हैं उन्होंने अपने आप को बहुत ज़्यादा सर्द आबो हवा के हिसाब से अपने आप को ढाल लिया है और बहुत ज़्यादा सर्द इलाकों में वो रहते। तो इस तरह से ये एस्कीमो का बस्ती छोटी सी, तो यहाँ पर वो रहते हैं। उनके मकानात भी जो है ये बर्फ़ से बने हुए। उसके अलावा जो जानवर रहते हैं उनकी चमड़ी का इस्तेमाल वो मकानात बनाने के लिए करते हैं, उससे कपड़े तैयार करते हैं जानवरों के शिकार करने के बाद उनकी चमड़ी से, और ग़िज़ा भी हासिल करते हैं। तो उनका मेन जो काम है वो है शिकार और माहीगिरी, मछलियाँ पकड़ते हैं और अपनी ज़िंदगी जो है वो इसे बहुत ज़्यादा शदीद सर्द आबो हवा के इलाकों में भी गुजारते हैं जहाँ पर इंसानों के लिए साजगार माहौल नहीं रहता है। उसके बाद जो अमेज़न की वादी है और दरियाए कांगो की वादी है, तो इन इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत बहुत कम पाई जाती है क्योंकि इस इलाके में बहुत ज़्यादा बारिश होती है, बहुत ज़्यादा बारिश पूरे साल भर रहती है क्योंकि ये इस्तिवाई इलाके का इलाका है। तो यहाँ पर बारिश जो है बहुत ज़्यादा रहती है साल भर, तो इस्तिवाई इलाके में भी आबादी की गुंजानियत जो है वो बहुत कम है, अमेज़न और दरियाई कांगो की वादी। उसके बाद एक पानी की फराहमी, तो जिन इलाकों में पानी के वसाइल मौजूद रहते हैं उन इलाकों में आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है क्योंकि पानी इंसान की एक अहम बुनियादी ज़रूरत है। पानी का इस्तेमाल हम पीने के लिए, नहाने के लिए, उसके अलावा सनतों में, ज़राअत में और भी दीगर कामों में पानी की ज़रूरत पड़ती है। तो जिन इलाकों में पानी की फराहमी होती है उन इलाकों में आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है। मसलन जो दरियाई इलाके रहते हैं या फिर साहिल समंदर के आसपास के इलाके रहते हैं उन इलाकों में आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है। दरियाई नील की वादी जो इस तस्वीर में है, आबादी की गुंजानियत ज़्यादा है। उसके अलावा भारत की जो जुनूबी भारत के साहिली इलाके वहाँ पर आबादी की गुंजानियत ज़्यादा है। और ये तस्वीर में ऑस्ट्रेलिया का साहिली इलाका है जो गोल्ड कोस्ट के नाम से मशहूर है। तो इन इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत जो है वो बहुत ज़्यादा पाई जाती है साहिली इलाकों में और दरियाई इलाकों में पानी की फराहमी होने की वजह से। और जिन इलाकों में पानी के वसाइल की कमी रहती है ऐसे इलाकों में आबादी बहुत कम पाई जाती है।
लेकिन कुछ जो सहराई इलाके हैं, जो जिनमें नखलिस्तान के इलाके पाए जाते हैं, नखलिस्तान यानी कि सहराओं के दरमियान पानी का ज़ख़ीरा रहता है, तो सहराओं के बीच में ये पानी का ज़ख़ीरा मौजूद रहता है। तो ऐसे आबी ज़ख़ायर के आसपास जो है वो आबादी हमें दिखाई देती है। यहाँ पर छोटी सी आबादी यहाँ पे बस्ती मौजूद है, तो जहाँ पर इस आबी ज़ख़ीरे की वजह से उन्हें पानी की फराहमी होती है पीने के लिए और घरेलू इस्तेमाल के लिए, साथ ही साथ ज़राअत भी यहाँ पर की जा सकती है। तो इस तरह से जो सहराई इलाकों में आबी ज़ख़ायर मौजूद रहते हैं दरमियान में, उसे कहा जाता है नखलिस्तान। तो इसे नखलिस्तान कहा जाता है जो सहराई इलाकों में पानी मौजूद रहता है, आबी ज़ख़ायर मौजूद रहते हैं। तो ऐसे सहराई इलाकों में जहाँ पर नखलिस्तान पाया जाता हो वहाँ पर भी आबादी पाई जाती है रेगिस्तानी इलाकों में। मसलन थार रेगिस्तान में फालोदी, तो ये भारत के अंदर थार रेगिस्तान का एक नखलिस्तान है फालोदी। और उसके अलावा सऊदी अरब में है अल अहसा नखलिस्तान, जहाँ पर आबादी दिखाई देती है। उसके बाद है मिट्टी। ज़रख़ेज़ मिट्टी ज़राती पैदावार के लिए बहुत अहम है, यानी कि ज़राती पैदावार के लिए तो ज़रख़ेज़ मिट्टी का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो जिन इलाकों में ज़रख़ेज़ मिट्टी पाई जाती है ऐसे इलाकों में आबादी की गुंजानियत ज़्यादा होती है, क्योंकि वहाँ पर अमिक ज़राअत की जा सकती है बड़े पैमाने पर। तो जो दर जो ज़रख़ेज़ इलाके हैं, जैसे मसलन दरिया गंगा के सैलाबी मैदानी इलाके, दरियाए मिसिसिपी, उसके अलावा दरिया इरावड़ी और दरिया यांगतसे, इन तमाम इलाकों में आबादी की गुंजानियत जो है बहुत ज़्यादा है ज़रख़ेज़ मिट्टी होने की वजह से। उसके अलावा रेगर और काली कसदार जो मिट्टी है जहाँ पर पाई जाती है, ऐसे इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत जो है वो बहुत ज़्यादा पाई जाती है, क्योंकि इस पर भी ज़राती पैदावार ज़्यादा होती है, फसलों की पैदावार ज़्यादा हासिल होती है। इसके अलावा जो आतिश फिशानी पहाड़ी के ढलवान ढलवानी इलाके होते हैं, तो आतिश फिशानी पहाड़ की जो मिट्टी होती है वो भी बहुत ज़्यादा ज़रख़ेज़ होती है। तो ऐसे इलाकों में भी आतिश फिशानी पहाड़ के इर्द गिर्द के इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है, क्योंकि आतिश फिशानी मिट्टी वहाँ पर मौजूद होती है और ज़राती सरगर्मी उस पर की जा सकती है। यहाँ पर इंसानों के लिए आतिश फिशानी धमाके का ख़तरा तो रहता है, लेकिन उसके बावजूद भी इंसान जो है उसके जो ढलवानी इलाके रहते हैं निचले, उन इलाकों में बस्तियाँ बसा कर रहते हैं और ज़राती सरगर्मियाँ अंजाम देते हैं आतिश फिशानी मिट्टी की वजह से। तो इसकी जो मिसाल है वो है जावा, जापान और वस्ती अमेरिका में इस तरह के बहुत सारे शहर जो है वो बसे हैं आतिश फिशानी पहाड़ों के इर्द गिर्द।
उसके बाद है इंसानी अवाम, इंसानी अवामिल। तो इंसानी अवामिल में तमाम जो इंसानी सरगर्मियाँ हैं, इंसानी पेशे हैं, उनका शुमार इसमें किया जाता है, जिसकी वजह से आबादी की गुंजानियत जो है वो मुतासिर होती है। उसमें पहला है ज़राअत, उसके बाद कानकुनी, आमदरफ्त, शहरियाना, सियासी अवामिल और हुकूमती पॉलिसी। तो ज़राती अवाम, तो सबसे पहले हम देखेंगे ज़राअत। आबादी की तकसीम पर असरअंदाज होने वाले इंसानी अवामिल में पहला अवामिल है ज़राअत। तो ज़राती इलाकों में आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है, क्योंकि ज़राती इलाके जो रहते हैं वो वहाँ की आबादी की ग़िज़ाई ज़रूरतों को मुकम्मल करते हैं, यानी कि जितनी भी वहाँ पर आबादी रहती है तो उन्हें जो खाना और जो भी ग़िज़ा की ज़रूरत रहती है वो सब ज़राती इलाकों से उन्हें फ़राहम की जाती है। तो दुनिया के जितने भी ज़राती इलाके हैं वहाँ पर आबादी की गुंजानियत बहुत ज़्यादा पाई जाती है। इस नक्शे में हम देख सकते हैं इसमें चावल की पैदावारी इलाके दिए गए हैं। तो ये जो पिंक कलर के एरिया है, इलाके, ये सब चावल की पैदावार के इलाके बड़े। तीन इलाकों में अगर हम देखें दुनिया में सबसे ज़्यादा गुंजान आबादी वाले इलाके, तो यही वो इलाके जहाँ पर आबादी दुनिया में बहुत ज़्यादा पाई जाती है। जिसमें शुमाली भारत का इलाका है, उसके अलावा जुनूबी भारत का साहिली इलाका है, चीन का इलाका है, जापान, उसके अलावा बांग्लादेश है, इंडोनेशिया, मलेशिया, जावा। तो इन तमाम इलाकों में ज़राती पैदावार होने की वजह से आबादी की गुंजानियत बहुत ज़्यादा पाई जाती है। उसके बाद एक कानकुनी, तो जिन इलाकों में कानकुनी की सरगर्मियाँ मौजूद होती है, मादनी वसाइल मौजूद होती है, तो ऐसे इलाकों में बड़े पैमाने पर सनतों को उरूज मिलता है, सनतें उन इलाकों की तरफ रागिब होती है। तो सनतों में लोगों को आसानी से रोज़गार दस्तयाब होता है। तो मुल्क के अलग अलग हिस्सों से लोग उस इलाके में जाकर बसते हैं और रोज़गार हासिल करते हैं और वहाँ की आबादी में इजाफा कर देते हैं जहाँ पर कुदरती मादनियात या मादनी वसाइल मौजूद होते हैं। मसलन कटांगा तांबे का पट्टा, ज़ाम्बिया, अफ्रीका के अंदर ये इलाका ज़ाम्बिया मुल्क है, यहाँ पर बड़े पैमाने पर आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है मादनियात की वजह से। भारत में छोटा नागपुर की सतह मुर्तफ़ा में आबादी की गुंजानियत बहुत ज़्यादा है। मगरिबी यूरोप में कोयला और लोहे का मैदान, तो इस इलाके में भी आबादी की गुंजानियत जो बहुत ज़्यादा पाई जाती है मादनियात की दस्तयाबी की वजह से। उसके अलावा कुछ इलाके ऐसे रहते हैं जो बहुत ज़्यादा इंसानों के लिए नासाजगार होते हैं, दुश्वार गुजार होते हैं, लेकिन वहाँ पर कीमती मादनियात पाई जाती है। मसलन सोना, मादनी तेल, इनकी मौजूदगी वहाँ पर होती है। तो ऐसे इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत देखने को मिलती है ज़्यादा, क्योंकि वहाँ पर जो मादनियात पाई जाती है उनकी कीमत बहुत ज़्यादा रहती है, उनकी बहुत ज़्यादा बाज़ार में मांग रहती है, जिनसे मुनाफा भी ज़्यादा मिलता है। तो ऐसे दुश-, दुश्वार गुज़ार आबो हवा के इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत जो है वो ज़्यादा दिखाई देती है। मसलन ऑस्ट्रेलिया के सहराई इलाके में सोने की कानकुनी और जुनूबी मशरिकी एशियाई ममालिक में मादनी तेल की कानकुनी के इलाके, ये पूरे रेगिस्तानी इलाके, सहराई इलाके, जैसे यहाँ पर दिया गया है, ये मादनियात की कानकुनी का इलाका है। तो यहाँ पर जो छोटे छोटे स्क्वायर दिख रहे हैं, ये तमाम जो है छोटे छोटे जो मज़दूर हैं उनके मकानात है जो इस इलाके में रहते हैं और कानकुनी का काम करते हैं। उसके अलावा सनतें भी उस इलाके में पाई जाती है जहाँ पे उन्हें रोज़गार मिलता है। तो बहुत ज़्यादा दुश्वार गुज़ार होने के बावजूद अगर वहाँ पे मादनियात मौजूद हो तो उस इलाके में भी लोग जो है रहना पसंद करते हैं। उसके बाद है आमोदरफ्त। तो आमोदरफ्त जो है किसी भी इलाके की तरक्की के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं। जिन इलाकों में सड़कें, रेलवे, उसके अलावा आबी नकल व हमल का घना जाल पाया जाता है, उन इलाकों में आबादी की गुंजानियत बहुत ज़्यादा पाई जाती है। मसलन जिन इलाकों से जो कौमी शाहरा है, नेशनल हाईवे गुज़रते हैं, उन इलाकों में आबादी की गुंजानियत ज़्यादा रहती है, जो एक दूसरे से शहर जुड़े हुए रहते हैं अच्छी तरह से सड़कों से, रेलवे से, तो उन इलाकों की आबा आबादी की गुंजानियत भी ज़्यादा पाई जाती है। मसलन आबी नकल व हमल, सड़कें, रेल रास्ते, फ़िज़ाई रास्ते वाले इलाकों में आबादी ज़्यादा पाई जाती है। अगर हम नक्शा देखें तो इसमें जो आबी नकल व हमल है, यहाँ पर है नहर सुएज़ इस जगह पर, तो जो यूरोप, अफ्रीका, उसके अलावा एशिया, ऑस्ट्रेलिया, इन तमाम बर आज़म को एक दूसरे से जोड़ती है और यहाँ पर आबादी की गुंजानियत बहुत ज़्यादा पाई जाती है। उसके अलावा अगर हम फ़िज़ाई रास्ते देखेंगे तो जो भी एयरपोर्ट वाले शहर है, हवाई अड्डे वाले शहर है, उन इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत जो है बहुत ज़्यादा पाई जाती है। अलग अलग इलाके को आपस में जोड़ने का काम करते हैं। साथ ही साथ national highways, railways, railway line, ये भी बहुत ज़्यादा आबादी को ज़्यादा सपोर्ट करती है और आबादी की गुंजानियत ऐसे इलाकों में ज़्यादा देखने को मिलती है जहाँ पर आमोदरफ्त के ज़राए नकल व हमल का घना जाल मौजूद हो। उसके बाद है शहर याना। तो शहरों में बेहतर रोज़गार के मौक़े रहते हैं, तालीमी सहूलियात रहती है, बेहतर नकल व हमल के ज़राए रहते हैं, मवासलात के ज़राए रहते हैं, साथ ही साथ सैर व तफरीह के ज़राए रहते हैं, मसलन मॉल, मल्टीप्लेक्स, पार्क, गार्डन। तो ये सारे तमामी सारे तमाम अवामिल की वजह से लोग जो है इन शहरों की तरफ जो है वो रागिब होते हैं, उनकी तरफ जो है वो अट्रैक्ट होते हैं और उन इलाकों में जाकर रहना पसंद करते हैं जहाँ पर ये तमाम जो है फैसिलिटीज़ तमाम ज़राए मौजूद होते हैं। यहाँ पर अच्छी आमदनी मिलती है, शहरी ज़िंदगी जो रहती है वो दिलकश रहती है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हाई रहता है। तो ये लोगों को अपने तरफ खींचने का काम करती है और इन इलाकों की आबादी और ज़्यादा बढ़ती जाती है। मिसाल के तौर पर मुंबई, तो मुंबई शहर जो है लोगों को अपने तरफ अट्रैक्ट करता है, जिसकी वजह से वहाँ की आबादी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। स्लम एरिया वहाँ पे डेवलप होते हैं और आबादी में और ज़्यादा इजाफा उसमें होता जाता है। इसके बाद है सियासी अवामिल और हुकूमती पॉलिसी। हुकूमत की बहुत सारी पॉलिसी जो है आबादी की तकसीम और गुंजानियत को असरअंदाज करती है। तो कुछ इलाकों में हुकूमत की पॉलिसी जो है वो आबादी की ज़्यादा गुंजानियत को बढ़ावा देती है, तो कुछ इलाकों में आबादी का इंतशार करती है, यानी कि कुछ इलाकों की आबादी को वो हुकूमत कम करना चाहती है। तो उसके हम मिसालें देखेंगे। तो उसकी पहली जो मिसाल है, रूस की हुकूमत साइबेरिया में इंसानी बस्ती को आबाद करने का बढ़ावा देती है और मुख्तलिफ सहूलियात फराहम करती है। तो रूस का, रशिया का जो साइबेरिया का इलाका है, ये पूरा बर्फ़ानी इलाका है और बहुत ज़्यादा बड़ा इलाका है, जहाँ पर आबादी की गुंजानियत कम पाई जाती है, जिसकी वजह से उसकी तरक्की भी बहुत कम हुई है। तो साइबेरिया के इलाके की तरक्की करने के लिए रूस की जो हुकूमत है वो लोगों को बढ़ावा देती है, जाके वो साइबेरिया में अपनी बस्ती बसाए, वहाँ पर रहे और साइबेरिया की भी तरक्की हो सके एरिया की। तो इसलिए वहाँ की हुकूमत लोगों को मुख्तलिफ़ किस्म की सहूलियात देती है, जैसे कि सस्ती कीमत में ज़मीन फराहम करती है साइबेरिया के अंदर। उसके अलावा मेडिकल फैसिलिटी, तालीम के ज़राए वहाँ पर उन्हें मौजूद कराती है। साथ ही साथ आमोदरफ्त का घना जाल, टैक्स में छूट दी जाती है, पानी की फराहमी की जाती है कम कीमत में। तो इस तरह से बहुत सारी जो है उन्हें रियायत और सहूलियात जो है फराहम की जाती है, ताकि साइबेरिया में भी इंसानी बस्ती जो है वो आबाद हो सके और वहाँ उसकी भी तरक्की हो सके। अगर हम इसके बरखिलाफ़ देखेंगे, इसके अपोजिट, तो जापान के शहर टोक्यो में जापान की तकरीबन एक तिहाई आबादी बसती है। इसलिए जापानी हुकूमत लोगों को टोक्यो छोड़ने का बढ़ावा देती है और मुख्तलिफ़ किस्म की सहूलियात फराहम करती है। तो जापान के अंदर जो टोक्यो शहर है तो उसमें जापान की तकरीबन एक तिहाई आबादी रहती है, जो कि बहुत ज़्यादा है। तो इस ज़्यादा आबादी होने की वजह से भीड़ भाड़ के मसाइल पैदा होते हैं, ट्रैफिक जाम, बिजली की फराहमी के मसाइल, उसके अलावा पानी की फराहमी के मसाइल वहाँ पर बड़ी आबादी को पहुँच फराहम करने में दुश्वारी पेश आती है। तो जो जापान की हुकूमत है लोगों को बढ़ावा देती है कि वो टोक्यो को छोड़कर किसी दूसरे शहर में जाकर बसे और अपनी बस्ती बसाए, जिसके लिए उन्हें मुख्तलिफ़ किस्म की सहूलियात फराहम की जाती है अपने शहरियों को, ताकि वो जापान को जो ज़्यादा इलाके पर बोझ पड़ रहा है वो थोड़ा कम हो सके। तो इस तरह की हुकूमती पॉलिसी और सियासी अवामिल भी आबादी की तकसीम को असरअंदाज करते हैं। इसके अलावा सियासी अवामिल में कुछ इलाके ऐसे रहते जहाँ पर जंग के हालात मौजूद रहते, लड़ाई झगड़ा, उसके अलावा सियासी अमन अमान नहीं पाया जाता है, तो इन इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत जो है वो कम पाई जाती है। लोग ऐसे इलाकों में रहना पसंद नहीं करते जहाँ पर जंग शुरू हो, तो वो उस इलाके में अपनी जान को बचाने के लिए किसी महफूज इलाके की तरफ चले जाते हैं। मसलन अफ़गानिस्तान, सीरिया, इराक के लोग जो है अपने मुल्क को छोड़कर किसी दूसरे मुल्क में चले गए जहाँ पर वो महफूज रह सके, जहाँ पर जंग के हालात मौजूद नहीं रहते, वो उन इलाकों की तरफ हिजरत करके चले जाते हैं, जिसकी वजह से आबादी की गुंजानियत भी जो है वो मुतासिर होती है। उसके बाद है दीगर अवामिल। तो दीगर अवामिल में पहला है साहिल समंदर से फासला। तो समंदरी इलाकों में ज़्यादातर आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है, क्योंकि लोग साहिली इलाकों में ज़्यादा रहना पसंद करते हैं और जो अंदरूनी इलाके रहते हैं समंदरी इलाकों से, वहाँ पर आबादी की गुंजानियत कम दिखाई देती है। उसके बाद है रसाई। रसाई यानी कि कुछ इलाके जो रहते हैं वो बहुत ज़्यादा नाकाबिले पहुँच रहते हैं, वहाँ पर पहुँचना बहुत ही मुश्किल रहता है, चारों तरफ से पहाड़ी इलाकों से घिरे हुए रहते हैं, तो इस ऐसे इलाकों में बहुत ज़्यादा आबादी दिखाई नहीं देती। मसलन तिब्बत की सतह मुर्तफ़ा, तिब्बत की सतह मुर्तफ़ा बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर है और चारों सिमतों से पहाड़ों से घिरी हुई है, जिसकी वजह से ये दुनिया की सबसे नाकाबिल रसाई इलाकों में से एक है जहाँ पर पहुँचना बहुत ही मुश्किल रहता है। इस वजह से वहाँ पर आबादी की गुंजानियत कम पाई जाती है। और ऐसे इलाके जो काबिल रसाई रहते हैं, जहाँ पर आसानी से पहुँचा जा सकता है, जो सड़कें रेल रास्तों से जुड़े हुए रहते हैं, वहाँ पर आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है। उसके बाद एक कुदरती बंदरगाह, तो ऐसे इलाके जहाँ पर पहले से कुदरती बंदरगाहें मौजूद हो, वहाँ पर भी आबादी की गुंजानियत जो है वो ज़्यादा दिखाई देती है। मसलन मुंबई, टोक्यो, लंदन, मेलबर्न, ये सब बंदरगाहों वाले इलाके, बंदरगाहें मौजूद हैं इन शहरों में, तो जिसकी वजह से वहाँ पर आमोदरफ्त, आबी आबी आमोदरफ्त और तिजारत को फ़रोग़ मिलता है और आबादी की गुंजानियत इन इलाकों में ज़्यादा पाई जाती है। उसके बाद है तवानाई के ज़राए, तो जिन इलाकों में तवानाई के वसाइल मौजूद होते हैं ऐसे इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है, क्योंकि इसकी वजह से सनतों को फ़रोग़ मिलता है। सनतों में जो तवानाई की ज़रूरत होती है, इन तवानाई के वसाइल की वजह से वो ज़रूरत मुकम्मल होती है। मसलन मसलन मादनी तेल, उसके अलावा कोयला जिन इलाकों में पाया जाता है, बहुत ज़्यादा घने इलाके वो पाए जाते हैं आबादी के लिहाज से। उसके बाद दरिया और नहरें, तो जिन इलाकों में बड़े पैमाने पर दरियाएँ और नहरें मौजूद होती है, उन इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत जो है वो ज़्यादा दिखाई देती है, क्योंकि ऐसे इलाकों में जो अंदरूनी आबी नकल हमल है वो आसानी से की जा सकती है, एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं, पानी की फराहमी रहती है ज़राअत के लिए, सनतों के लिए, तो ऐसे इलाकों में भी आबादी ज़्यादा पाई जाती है। उसके बाद है सकाफ़ती अवामिल, या इसे हम तहज़ीबी अवामिल भी कह सकते हैं। तो इलाके की तहज़ीब और सकाफ़त भी आबादी की गुंजानियत पर असर अंदाज़ होती है। मसलन एशिया, एशिया में आबादी की गुंजानियत बहुत ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ की जो तहज़ीब है उसमें जल्द शादी, बचपन में शादी, उसके अलावा ख़ानदान में लोगों की ज़्यादा तादाद, बड़ी फैमिली पाई जाती है ख़ानदान में, और ज़राअत से जुड़े हुए लोग रहते हैं ज़्यादा, तो इस तरह से ज़्यादा बच्चे की फैमिली में होना वो अच्छा महसूस करते हैं। तो इस तरह से जो सकाफ़ती तहज़ीब अवामिल है वो भी आबादी की गुंजानियत को मुतासिर करते हैं। उसके बाद है हिजरत, तो हिजरत की वजह से भी आबादी की गुंजानियत जो है वो मुतासिर होती है। तो जहाँ से इंसान हिजरत करता है, जिस इलाके को छोड़ता है, वहाँ पर आबादी की गुंजानियत जो है तकसीम वो कम होती है, और जिस इलाके में आकर वो रहता है या बस जाता है उस इलाके में आबादी में इजाफा हो जाता है। मसलन मुंबई, मुंबई में बहुत सारे भारत के छोटे छोटे इलाकों से लोग आकर रहते हैं और मुंबई की आबादी में इजाफा हो जाता है। उसके बाद है माशी अवामिल, तो जिन इलाकों में मुख्तलिफ़ किस्म की माशी सरगर्मियाँ अंजाम दी जाती है, जैसे ज़राअत, सनतें, उसके अलावा कानकुनी, तिजारत, तो ऐसे इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है। तो दुनिया के जो बड़े बड़े शहर है जिनमें न्यूयॉर्क है, टोक्यो है, सिडनी, मेलबर्न, मुंबई, तो ऐसे इलाकों में ऐसे ऐसे शहरों में भी आबादी की गुंजानियत ज़्यादा पाई जाती है, जहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की माशी सरगर्मियाँ अंजाम दी जाती है। उसके बाद है तकनीकी अवामिल, तो जो ममालिक तकनीकी तौर पर या साइंस और टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता है, ऐसे इलाकों में भी आबादी की गुंजानियत बहुत ज़्यादा पाई जाती है। मिसाल के तौर पर यूरोपीय ममालिक, यूरोपीय ममालिक में साइंस और टेक्नोलॉजी की बहुत ज़्यादा तरक्की है, इसलिए ऐसे इलाकों में आबादी की गुंजानियत भी बहुत ज़्यादा पाई जाती है। तो ये सब थे आबादी की तकसीम पर असरअंदाज होने वाले जुग़राफ़ियाई अवामिल, जिसमें हमने पहले देखा तबई अवामिल, उसके बाद इंसानी अवामिल और दीगर अवामिल। और इसके अलावा इस सबक का जो अगला हिस्सा है जिसमें हमें देखना है।
आबादी का इजाफा और शुमारियाती उबूरी नज़रिया यानी कि डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी, जो मैं आपको अगले वीडियो में उसे एक्सप्लेन करूँगा। शुक्रिया।